आपकी खुशी में, आपके गम में, आपकी आंसुओं में, आपकी मुस्कुराहटों में, आपके आज में, आपके कल में, आपके साथ होगी एक कहानी और मैं। शक दुर्ग के भीतर एक प्रकोष्ठ, तीन मंचों में दो खाली और एक पर Dhruvswamini पदपीठ के ऊपर बाएँ पैर पर दाहिना पैर रखकर अधरों से उंगली लगाए चिंता में निमग्न बैठी है। बाहर कुछ कोलाहल होता है। सैनिक प्रवेश करके कहता है, महादेवी की जय हो। Dhruvswamini चौंक कर, क्या? सैनिक, विजय का समाचार सुनकर राजाधिराज भी दुर्ग में आ गए हैं। अभी तो वो सैनिकों से बातें कर रहे हैं। उन्होंने पूछा है कि महादेवी कहाँ हैं? आपकी जैसी आज्ञा हो, क्योंकि कुमार ने कहा है। Dhruvswamini, क्या कहा है? यही ना कि मुझसे पूछकर राजा यहाँ आने पावें। ठीक है, अभी मैं बहुत थकी हूँ। सैनिक जाने लगता है तो उसे रोक कर कहती है, और सुनो तो, तुमने ये नहीं बताया कि कुमार के घाव अब कैसे हैं। सैनिक, घाव चिंताजनक नहीं है, उन पर पट्टियाँ बन चुकी हैं। कुमार प्रधान मंडप में विश्राम कर रहे हैं। Dhruvswamini, अच्छा जाओ। ये कहने के साथ ही सैनिक का प्रस्थान होता है। मंदाकिनी सहसा प्रवेश करके कहती है, भाभी बधाई है। अचानक उसे एहसास होता है जैसे उसने कोई भूल कर दी हो। नहीं नहीं महादेवी, क्षमा कीजिए। Dhruvswamini, मंदा, भूल से ही तुमने आज एक प्यारी बात कह दी, उसे क्या लौटा लेना चाहती हो? आह, यदि वो सत्य होती। इतने में ही पुरोहित जी का प्रवेश होता है। मंदाकिनी, क्या इसमें भी संदेह है? Dhruvswamini, मुझे तो संदेह का इंद्रजाल ही दिखाई पड़ रहा है। मैं न तो महादेवी हूँ और न तुम्हारी भाभी। फिर वो पुरोहित को देखकर चुप हो जाती है। पुरोहित आश्चर्य से इधर उधर देखता हुआ कहता है, तब मैं क्या करूँ? मंदाकिनी, क्यों, आपको कुछ कहना है क्या? पुरोहित, ऐसे उपद्रवों के बाद शांति कर्म होना आवश्यक है, इसीलिए मैं स्वस्थयन करने आया था, किंतु आप तो कहती हैं कि मैं महादेवी ही नहीं हूँ। Dhruvswamini तीखे स्वर में कहती है, पुरोहित जी, मैं राजनीति नहीं जानती, किंतु इतना समझती हूँ कि जो रानी शत्रु के लिए उपहार में भेज दी जाती है वो महादेवी की उच्च पदवी से पहले ही वंचित हो गई होगी। मंदाकिनी, किंतु आप तो भाभी होना भी अस्वीकार करती हैं। Dhruvswamini, भाभी कहने का तुम्हें रोग हो तो कह लो, क्योंकि इन्हीं पुरोहित जी ने उस दिन कुछ मंत्रों को पढ़ा था। उस दिन के बाद मुझे कभी राजा से सरल संभाषण करने का अवसर ही न मिला।
हाँ, न जाने मेरे किस अपराध पर संदिग्ध चित्त होकर उन्होंने जब मुझे निर्वासित किया, तभी मैंने अपने स्त्री होने के अधिकार की रक्षा की भीख मांगी थी, वो भी नहीं मिली। और मैं बलि पशु की तरह अकरुण आज्ञा की डोरी में बंधी हुई शकदुर्ग में भेज दी गई। तब भी तुम मुझे भाभी कहना चाहती हो? मंदाकिनी ने सिर झुकाकर कहा, ये गहिर और ग्लानिजनक प्रसंग है। पुरोहित, ये मैं क्या सुन रहा हूँ? मुझे तो ये जानकर प्रसन्नता हुई थी कि वीर रमणी की तरह अपने साहस के बल पर महादेवी ने इस दुर्ग पर अपना अधिकार किया है। ध्रुव स्वामिनी, आप झूठ बोलते हैं। पुरोहित जी आश्चर्य से कहते हैं, मैं और झूठ? ध्रुव स्वामिनी, हाँ, आप और झूठ। नहीं, स्वयं आप ही मिथ्या हैं। पुरोहित जी हंसकर कहते हैं, क्या आप वेदांत की बात करती हैं? तब तो संसार मिथ्या ही है। ध्रुव स्वामिनी क्रोध से बोली, संसार मिथ्या है या नहीं ये तो मैं नहीं जानती, परंतु आप, आपका कर्मकांड और आपके शास्त्र क्या सत्य हैं जो सदैव रक्षणीय स्त्री की ये दुर्दशा हो रही है? पुरोहित जी मंदाकिनी से कहते हैं, बेटी तुम ही बताओ, ये मेरा भ्रम है या महादेवी का रोष? ध्रुव स्वामिनी, रोष है। हाँ, मैं रोष से जली जा रही हूँ। इतना बड़ा उपहास धर्म के नाम पर स्त्री आज्ञाकारिता की ये पौशाचिक परीक्षा मुझसे बलपूर्वक ली गई है। पुरोहित, तुमने जो मेरा राक्षस विवाह करवाया है उसका उत्सव भी कितना सुंदर है। ये जनसंहार देखो, अभी उस प्रकोष्ठ में रक्त सनी हुई शकराज की लोथ पड़ी होगी। कितने ही सैनिक दम तोड़ते होंगे और इस रक्त धारा में तिरती हुई मैं राक्षसी सी सांस ले रही हूँ। तुम्हारा स्वस्थयन मुझे शांति देगा? मंदाकिनी, आर्य, आप बोलते क्यों नहीं? आप धर्म के नियामक हैं। जिन स्त्रियों को धर्म बंधन में बांधकर उनकी सम्मति के बिना आप उनका सब अधिकार छीन लेते हैं, तब क्या धर्म के पास कोई प्रतिकार, कोई संरक्षण नहीं रख छोड़ते, जिससे वो स्त्रियाँ अपनी आपत्ति में अवलंब मांग सकें? क्या भविष्य के सहयोग की कोरी कल्पना से उन्हें आप संतुष्ट रहने की आज्ञा देकर विश्राम ले लेते हैं? पुरोहित, नहीं, स्त्री और पुरुष का परस्पर विश्वासपूर्ण अधिकार, रक्षा और सहयोग ही तो विवाह कहा जाता है। यदि ऐसा न हो तो धर्म और विवाह तो खेल है। ध्रुव स्वामिनी, खेल हो या ना हो, किंतु एक क्लीव पति के द्वारा परित्यक्ता नारी का मृत्यु मुख में जाना ही मंगल है। उसे स्वस्थयन और शांति की आवश्यकता नहीं। पुरोहित आश्चर्य से कहते हैं, ये मैं क्या सुन रहा हूँ? विश्वास नहीं होता। यदि ये बातें सत्य हैं तब तो मुझे फिर से एक बार धर्मशास्त्र को देखना पड़ेगा। ये कहकर वो प्रस्थान करते हैं। इतने में ही मिहिरदेव के साथ कोमा का प्रवेश होता है।
Dhruvswamini, तुम लोग कौन हो? कोमा, मैं पराजित शक जाति की एक बालिका हूँ। ध्रुव स्वामिनी, और? कोमा, और मैंने प्रेम किया था। ध्रुव स्वामिनी, इस घोर अपराध का तुम्हें क्या दंड मिला? कोमा, वही जो स्त्रियों को प्रायः मिला करता है, निराशा, निष्पीड़न और उपहास। रानी, मैं तुमसे भीख मांगने आई हूँ। ध्रुव स्वामिनी, शत्रुओं के लिए मेरे पास कुछ नहीं है। अधिक हट करने पर दंड मिलना भी असंभव नहीं। मिहिरदेव दीर्घ निश्वास लेकर कहते हैं, पागल लड़की, हो चुका ना, अब भी तू न चलेगी। कोमा सिर झुका लेती है। मंदाकिनी, तुम चाहती क्या हो? कोमा, रानी, तुम भी स्त्री हो, क्या स्त्री की व्यथा न समझोगी? आज तुम्हारी विजय का अंधकार तुम्हारे शाश्वत स्त्रीत्व को ढक ले, किंतु सबके जीवन में एक बार प्रेम की दीपावली जलती है, जली होगी अवश्य। तुम्हारे भी जीवन में वो आलोक का महोत्सव आया होगा, जिसमें हृदय हृदय को पहचानने का प्रयत्न करता है, उदार बनता है और सर्वस्व दान करने का उत्साह रखता है। मुझे शकराज का शव चाहिए। ध्रुव स्वामिनी कुछ सोचकर कहती है, जलो, प्रेम के नाम पर जलना चाहती हो तो तुम उस शव को ले जाकर जलो। जीवित रहने पर मालूम होता है कि तुम्हें अधिक शीतलता मिल चुकी है। अवश्य तुम्हारा जीवन धन्य है। फिर सैनिक से कहती है, इसे ले जाने दो। इसके साथ ही कोमा का प्रस्थान होता है। मंदाकिनी, स्त्रियों के इस बलिदान का भी कोई मूल्य नहीं। कितनी असहाय दशा है। अपने निर्बल और अवलंबन खोजने वाले हाथों से ये पुरुषों के चरणों को पकड़ती हैं और वो सदैव ही इनको तिरस्कार, घृणा और दुर्दशा की भिक्षा से उपकृत करता है। तब भी ये बावली मानती है। ध्रुव स्वामिनी, भूल है, भ्रम है। फिर कुछ ठहर कर कहती है, किंतु उसका कारण भी है। पराधीनता की एक परंपरा सी उनकी नस नस में, उनकी चेतना में न जाने किस युग से घुस गई है। उन्हें समझकर भी भूल करनी पड़ती है। क्या वो मेरी भूल न थी जब मुझे निर्वासित किया गया? तब मैं अपनी आत्ममर्यादा के लिए कितनी तड़प रही थी और राजा धीराज रामगुप्त के चरणों में रक्षा के लिए गिरी, पर कोई उपाय चला नहीं। पुरुषों की प्रभुता का जाल मुझे अपने निर्दिष्ट पथ पर ले ही गया। मंदा, दुर्ग की विजय मेरी सफलता है या मेरा दुर्भाग्य, इसे मैं नहीं समझ सकी हूँ। राजा से मैं सामना करना नहीं चाहती। पृथ्वी तल से जैसे एक साकार घृणा निकलकर मुझे अपने पीछे लौट चलने का संकेत कर रही है। क्यों? क्या ये मेरे मन का कलुष है? क्या मैं मानसिक पाप कर रही हूँ?
उन्मत्त भाव से वो प्रस्थान करती है। मंदाकिनी, नारी हृदय जिसके मध्य बिंदु से हटकर शास्त्र का एक मंत्र कील की तरह गड़ गया है और उसे अपने सरल प्रवर्तन चक्र में घूमने से रोक रहा है, निश्चय ही वो कुमार चंद्रगुप्त की अनुरागिनी है। चंद्रगुप्त सहसा प्रवेश करके कहते हैं, कौन, मंदा? मंदाकिनी, अरे कुमार, अभी थोड़ा विश्राम करते। चंद्रगुप्त बैठते हुए कहते हैं, विश्राम? मुझे कहाँ विश्राम? मैं अभी यहाँ से प्रस्थान करने वाला हूँ। मेरा कर्तव्य पूर्ण हो चुका है। अब यहाँ मेरा ठहरना अच्छा नहीं। मंदाकिनी, किंतु भाभी की जो बुरी दशा है। चंद्रगुप्त, क्यों? उन्हें क्या हुआ है? मंदाकिनी चुप रहती है। बोलो, मुझे अवकाश नहीं। राजाधिराज का सामना होते ही क्या हो जाएगा, मैं नहीं कह सकता, क्योंकि अब ये राजनीतिक छल प्रपंच मैं नहीं सह सकता। मंदाकिनी, किंतु उन्हें इस असहाय अवस्था में छोड़कर आपका जाना क्या उचित होगा? और इतना कहते ही वो चुप रह जाती है। चंद्रगुप्त, और क्या? वो क्यों नहीं कहती हो? मंदाकिनी तो क्या उसे भी कहना होगा? महादेवी बनने से पहले ध्रुव स्वामिनी का जो मनोभाव था, क्या आपसे छिपा है? चंद्रगुप्त, किंतु मंदाकिनी, उसकी चर्चा करने से क्या लाभ? मंदाकिनी, हृदय में नैतिक साहस, वास्तविक प्रेरणा और पौरुष की पुकार एकत्र करके सोचिए तो कुमार, कि अब आपको क्या करना चाहिए? चंद्रगुप्त चिंतित भाव से टहलने लगता है। नेपथ्य में कुछ लोगों के आने जाने का शब्द और कोलाहल सुनाई देता है। देखूँ तो ये क्या है और महादेवी कहाँ गई? ये कहकर चंद्रगुप्त वहाँ से प्रस्थान कर लेते हैं। चंद्रगुप्त, विधान की स्याही का एक बिंदु गिरकर भाग्य लिपि पर कालीमा चढ़ा देता है। मैं आज ये स्वीकार करने से भी संकुचित हो रहा हूँ कि ध्रुव स्वामिनी मेरी है। फिर कुछ ठहर कर वो कहते हैं, हाँ, वो मेरी है। उसे मैंने आरंभ से ही अपनी संपूर्ण भावना से प्यार किया है। मेरे हृदय के गहन अंतस्थल से निकली हुई ये मूक स्वीकृति आज बोल रही है। मैं पुरुष हूँ? नहीं, मैं अपनी आँखों से अपना वैभव और अधिकार दूसरों को अन्याय से छीनते देख रहा हूँ और मेरी वागदत्ता पत्नी मेरे ही अनुत्साह से आज मेरी नहीं रही। नहीं, ये शील का कपट, मोह और प्रवंचना है। मैं जो हूँ वही तो नहीं स्पष्ट रूप से प्रकट कर सका। ये कैसी विडंबना है। विनय के आवरण में मेरी कायरता अपने को कब तक छिपा सकेगी? एक ओर से मंदाकिनी का प्रवेश होता है।
मंदाकिनी, शकराज का शव लेकर जाते हुए आचार्य और उसकी कन्या का राजाधिकार के साथी सैनिकों ने वध कर डाला। ध्रुव स्वामिनी दूसरी ओर से प्रवेश करके, हैं? सामंत कुमारों का प्रवेश होता है। सामंत कुमार सब एक ही साथ कहते हैं, स्वामिनी, आपकी आज्ञा के विरुद्ध राजाधिकार ने निरीह शकों का संहार करवा दिया है। ध्रुव स्वामिनी, फिर आप लोग इतने चंचल क्यों हैं? राजा को आज्ञा देनी चाहिए और प्रजा को नतमस्तक होकर उसे मानना चाहिए। सामंत कुमार, किंतु अब वो असहाय है। राजसत्ता के अस्तित्व की घोषणा के लिए इतना भयंकर प्रदर्शन, मैं तो कहूँगा इस दुर्ग में आपकी आज्ञा के बिना राजा का आना अन्याय है। ध्रुव स्वामिनी, मेरे वीर सहायकों, मैं तो स्वयं एक परित्यक्ता और हतभागिनी स्त्री हूँ। मुझे तो अपनी स्थिति की कल्पना से भी शोभ हो रहा है। मैं क्या कहूँ? सामंत कुमार, मैं सच कहता हूँ, रामगुप्त जैसे राजपद को कलुषित करने वाले के लिए मेरे हृदय में तनिक भी श्रद्धा नहीं। विजय का उत्साह दिखाने यहाँ वो किस मुँह से आए, जो हिंसक, पाखंडी, शिव और क्लीव है। रामगुप्त सहसा शिखर स्वामी के साथ प्रवेश करता है। क्या कहा? फिर से तो कहना। सामंत कुमार, गुप्त काल के गौरव का कलंक कालिमा के सागर में निमज्जित करने वाले। शिखर स्वामी उसे बीच में ही रोककर कहता है, चुप रहो, क्या तुम लोग किसी के बहकाने से आवेश में आ गए हो? फिर वो चंद्रगुप्त की ओर देखकर कहता है, कुमार, ये क्या हो रहा है? चंद्रगुप्त उत्तर देने की चेष्टा करके चुप रह जाता है। रामगुप्त, दुर्विनीत, पौखंडी, पामरो, तुम्हें इस धृष्टता का क्रूर दंड भोगना पड़ेगा। फिर नेपथ्य की ओर देखकर, इन विद्रोहियों को बंदी करो। रामगुप्त के सैनिक आकर सामंत कुमारों को बंदी बनाते हैं। रामगुप्त का संकेत पाकर सैनिक लोग चंद्रगुप्त की ओर भी बढ़ते हैं और चंद्रगुप्त श्रृंखला में बंध जाता है। ध्रुव स्वामिनी, कुमार, मैं कहती हूँ कि तुम प्रतिवाद करो। किस अपराध के लिए ये दंड ग्रहण कर रहे हो? चंद्रगुप्त एक दीर्घ निश्वास लेकर चुप रह जाता है। रामगुप्त हंसकर कहता है, कुचक्र करने वाले क्या बोलेंगे? ध्रुव स्वामिनी, और जो लोग बोल सकते हैं, जो अपनी पवित्रता की दुंदुभी बजाते हैं, वो सबके सब साधु होते हैं ना? फिर वो चंद्रगुप्त से कहती है, कुमार, तुम्हारी जिह्वा पर कोई बंधन नहीं। कहते क्यों नहीं कि मेरा यही अपराध है कि मैंने कोई अपराध नहीं किया?
रामगुप्त, महादेवी। ध्रुव स्वामिनी उसे ना सुनते हुए चंद्रगुप्त से कहती है, झटक दो इन लौह श्रृंखलाओं को, ये मिथ्या ढोंग कोई नहीं सहेगा, तुम्हारा क्रुद्ध दुर्दैव भी नहीं। रामगुप्त उसे डांट कर कहते हैं, महादेवी चुप रहो। ध्रुव स्वामिनी तेजस्विता से कहती है, कौन महादेवी? राजा, क्या अब भी मैं महादेवी ही हूँ? जो शकराज की शैया के लिए क्रीत दासी की तरह भेज दी गई हो, वो भी महादेवी? आश्चर्य। शिखर स्वामी, देवी, इस राजनीतिक चातुरी में जो सफलता ध्रुव स्वामिनी पैर पटक कर कहती है, चुप रहो, प्रवंचना के पुतले, स्वार्थ से घृणित प्रपंच, चुप रहो। रामगुप्त तो तुम महादेवी नहीं हो ना? ध्रुव स्वामिनी, नहीं, मनुष्य की दी हुई मैं उपाधि लौटा देती हूँ। रामगुप्त, और मेरी सहधर्मिणी? ध्रुव स्वामिनी, धर्म ही इसका निर्णय करेगा। रामगुप्त, हैं? क्या इसमें भी संदेह है? ध्रुव स्वामिनी, उसे अपने हृदय से पूछिए कि क्या मैं वास्तव में सहधर्मिणी हूँ? इतने में पुरोहित का प्रवेश होता है। सबको सामने देखकर चौंक उठता है। शिखर स्वामी चले जाने का संकेत करता है। पुरोहित, नहीं, मैं नहीं जाऊँगा। प्राणी मात्र के अंतःस्थल में जागृत रहने वाले महान विचारक धर्म की आज्ञा मैं नहीं टाल सकूँगा। अभी जो प्रश्न अपनी गंभीरता में भीषण होकर आप लोगों को विचलित कर रहा है, मैं ही उसका उत्तर देने का अधिकारी हूँ। विवाह का धर्मशास्त्र से घनिष्ठ संबंध है। ध्रुव स्वामिनी, आप सत्यवादी ब्राह्मण हैं, कृपया करके बतलाइए। शिखर स्वामी, विनय से उसे रोक कर कहता है, मैं समझता हूँ कि ये विवाद अधिक बढ़ाने से कोई लाभ नहीं। ध्रुव स्वामिनी, नहीं, मेरी इच्छा इस विवाद का अंत करने की है। आज ये निर्णय हो जाना चाहिए कि मैं कौन हूँ। रामगुप्त, ध्रुव स्वामिनी, निर्लजता की भी एक सीमा होती है। ध्रुव स्वामिनी, मेरी निर्लजता का दायित्व क्लीश कापुरुष पर है। स्त्री की लज्जा लूटने वाले उस दस्यु के लिए मैं रामगुप्त बीच में ही रोककर कहता है, चुप रहो, तुम्हारा पर पुरुष में अनुरक्त हृदय अत्यंत कलुषित हो गया है। तुम काल सर्पिणी सी स्त्री? ओह, तुम्हें धर्म का तनिक भी भय नहीं। शिखर, इसे भी बंदी करो। पुरोहित, ठहरिए महाराज, ठहरिए, धर्म की ही बात मैं सोच रहा था। शिखर स्वामी क्रोध से कहता है, मैं कहता हूँ कि तुम चुप न रहोगे तो तुम्हारी भी यही दशा होगी। इतने में सैनिक आगे बढ़ता है। मंदाकिनी उसे रोककर कहती है, महाराज, पुरुषार्थ का इतना बड़ा प्रहसन, अबला पर ऐसा अत्याचार, ये गुप्त सम्राट के लिए शोभा नहीं देता। रामगुप्त सैनिकों से कहता है, क्या देखते हो?
सैनिक आगे बढ़ता है और चंद्रगुप्त आवेश में आकर लौह श्रृंखला तोड़ डालता है। सब आश्चर्य और भय से देखते हैं। चंद्रगुप्त, मैं भी आर्य समुद्रगुप्त का पुत्र हूँ और शिखर स्वामी, तुम ये अच्छी तरह जानते हो कि मैं ही उनके द्वारा निर्वाचित युवराज भी हूँ। तुम्हारी नीचता अब असहाय है। तुम अपने राजा को लेकर इस दुर्ग से सकुशल बाहर चले जाओ। यहाँ अब मैं ही शकराज के समस्त अधिकारों का स्वामी हूँ। रामगुप्त कुछ भयभीत होकर चारों ओर देखता हुआ, क्या? ध्रुव स्वामिनी चंद्रगुप्त से कहती है, यही तो कुमार। चंद्रगुप्त सैनिक से डपट कर, इन सामंत कुमारों को मुक्त करो। सैनिक वैसा ही करते हैं और शिखर स्वामी के संकेत से रामगुप्त धीरे धीरे भय से पीछे हटता हुआ बाहर चला जाता है। शिखर स्वामी, कुमार, इस कलह को मिटाने के लिए हम लोगों को परिषद का निर्णय मानना ही चाहिए। मुझे आपके आधिपत्य से कोई विरोध नहीं है, किंतु सब काम विधान के अनुकूल होना चाहिए। मैं कुल वृद्धों और सामंतों को जो यहाँ उपस्थित हैं लिवा लाने जाता हूँ। सैनिक लोग भी वहाँ से चले जाते हैं और सामंत कुमार अपने खगों को खींचकर चंद्रगुप्त के पीछे खड़े हो जाते हैं। ध्रुव स्वामिनी और चंद्रगुप्त परस्पर एक दूसरे को देखते हुए खड़े रहते हैं। परिषद के साथ रामगुप्त का प्रवेश होता है। सब लोग मंच पर बैठ जाते हैं। पुरोहित, कुमार, आसन ग्रहण कीजिए। चंद्रगुप्त, मैं अभियुक्त हूँ। शिखर स्वामी, बीती हुई बातों को भूल जाने में ही भलाई है। भाई भाई की तरह गले से लगकर गुप्त कुल का गौरव बढ़ाइए। चंद्रगुप्त, अमात्य, तुम गौरव किसको कहते हो? वो है कहीं रोग जर्जर शरीर अलंकारों की सजावट, मलिनता और कलुष की ढेरी पर बाहरी कुमकुम केसर का लेप गौरव नहीं बढ़ता। कुटिलता की प्रतिमूर्ति, बोलो, मेरी वागदत्ता पत्नी और पिता द्वारा दिए हुए मेरे सिंहासन का अपहरण किसके संकेत से हुआ? और छल से? रामगुप्त, ये उन्मत्त प्रलाप बंद करो। चंद्रगुप्त, तुम मेरे भाई ही हो ना, मैं तुमको क्षमा करता हूँ। चंद्रगुप्त, मैं उसे माँगता नहीं और क्षमा देने का अधिकार भी तुम्हारा नहीं रहा। आज तुम राजा नहीं हो, तुम्हारे पाप प्रायश्चित की पुकार कर रहे हैं। न्यायपूर्ण निर्णय के लिए प्रतीक्षा करो और अभियुक्त बनकर अपने अपराधों को सुनो। मंदाकिनी ध्रुव स्वामिनी को आगे खींचकर कहती है, ये है गुप्त कुल की वधु। रामगुप्त, मंदा? मंदाकिनी, राजा का भय मंदा का गला नहीं घोट सकता। तुम लोगों को यदि कुछ भी बुद्धि होती तो इस अपनी कुल मर्यादा नारी को शत्रु के दुर्ग में यूँ न भेजते। भगवान ने स्त्रियों को उत्पन्न करके ही अधिकारों से वंचित नहीं किया है, किंतु तुम लोगों की दस्यु वृत्ति ने उन्हें लूटा है। इस परिषद से मेरी प्रार्थना है कि आचार्य समुद्रगुप्त का विधान तोड़कर जिन लोगों ने राजकिल्विष किया हो, उन्हें दंड मिलना चाहिए।
शिखर स्वामी, तुम क्या कह रही हो? मंदाकिनी, मैं तुम लोगों की नीचता की गाथा सुन रही हूँ। अनार्य, सुन नहीं सकते? तुम्हारी प्रवंचनाओं ने जिस नरक की सृष्टि की है, उनका अंत समीप है। ये साम्राज्य किसका है? आर्य समुद्रगुप्त ने किसे युवराज बनाया था? चंद्रगुप्त को या इस क्लीव रामगुप्त को, जिसने छल और बल से विवाह करके भी इस नारी को अन्य पुरुष की अनुरागिनी बताकर दंड देने के लिए आज्ञा दी है? वही रामगुप्त, जिसने का पुरुषों की तरह स्त्री को शत्रु के दुर्ग में बिना विरोध किए भेज दिया था। तुम्हारे गुप्त साम्राज्य का सम्राट है? और ये ध्रुव स्वामिनी, जिसे कुछ दिनों तक तुम लोगों ने महादेवी कहकर संबोधित किया है, वो क्या है? कौन है? और उसका कैसा अस्तित्व है? कहीं धर्मशास्त्र हो तो उसका मुँह खुलना चाहिए। पुरोहित, शिखर, मुझे अब भी बोलने दोगे या नहीं? मैं राज्य के संबंध में कुछ नहीं कहना चाहता, वो तुम्हारी राजनीति जाने। किंतु इस विवाह के संबंध में तो मुझे कुछ कहना ही चाहिए। एक वृद्ध ने कहा, कहिए देव, आप ही तो धर्मशास्त्र के प्रमुख हैं। पुरोहित, विवाह की विधि ने देवी ध्रुव स्वामिनी और रामगुप्त को एक भ्रांतिपूर्ण बंधन में बाँध दिया है। धर्म का उद्देश्य इस तरह पददलित नहीं किया जा सकता। माता और पिता के प्रमाण के कारण धर्म विवाह केवल परस्पर द्वेष से टूट नहीं सकते, परंतु ये संबंध उन प्रमाणों से भी विहीन है। फिर वो रामगुप्त को देखकर कहते हैं, ये रामगुप्त मृत और प्रव्रजित तो नहीं, पर गौरव से नष्ट, आचरण से पतित और कर्मों से राजकिलविश क्लीव है। ऐसी अवस्था में रामगुप्त का ध्रुव स्वामिनी पर कोई अधिकार नहीं। रामगुप्त खड़ा होकर क्रोध से कहता है, मूर्ख, तुमको मृत्यु का भय नहीं? पुरोहित, तनिक भी नहीं। ब्राह्मण केवल धर्म से भयभीत है, अन्य किसी भी शक्ति को वो तुच्छ समझता है। तुम्हारे बधिक मुझे धार्मिक सत्य कहने से रोक नहीं सकते। उन्हें बुलाओ, मैं प्रस्तुत हूँ। मंदाकिनी, धन्य हो ब्रह्मदेव। शिखर स्वामी, किंतु निर्भीक पुरोहित, तुम क्लीव शब्द का प्रयोग कर रहे हो। पुरोहित हंसकर कहता है, राजनीतिक दस्यु, तुम शास्त्रार्थ न करो। क्लीव, श्री कृष्ण ने अर्जुन को क्लीव किस लिए कहा? जिसे अपनी स्त्री को दूसरे की अंगगामिनी बनने के लिए भेजने में कुछ संकोच नहीं, वो क्लीव नहीं तो और क्या है? मैं स्पष्ट कहता हूँ कि धर्मशास्त्र रामगुप्त से ध्रुव स्वामिनी के मोक्ष की आज्ञा देता है। परिषद के सभी लोग कहते हैं, अनार्य, पतित और क्लीव रामगुप्त गुप्त साम्राज्य के पवित्र राज्य सिंहासन पर बैठने का अधिकारी नहीं है। रामगुप्त शशंक और भयभीत सा इधर उधर देखता है, फिर कहता है, तुम सब पाखंडी हो, विद्रोही हो, मैं अपने न्यायपूर्ण अधिकार को तुम्हारे जैसे कुत्तों के भौंकने पर न छोड़ दूँगा। शिखर स्वामी, किंतु परिषद का विचार तो मानना ही होगा।
रामगुप्त रोने के स्वर में, शिखर, तुम भी ऐसे कहते हो? नहीं, मैं ये नहीं मानूँगा। ध्रुव स्वामिनी, राम, तुम अभी इस दुर्ग के बाहर जाओ। रामगुप्त, हैं? ये परिवर्तन? मैं तो सचमुच क्लीव हूँ क्या? धीरे धीरे हटता हुआ चंद्रगुप्त के पीछे पहुंचकर उसे कटार निकालकर मारना चाहता है। चंद्रगुप्त को विपिन्न देखकर कुछ लोग चिल्ला उठते हैं। जब तक चंद्रगुप्त घूमता है, तब तक एक सामंत कुमार रामगुप्त पर प्रवाह करके चंद्रगुप्त की रक्षा कर लेता है। रामगुप्त नीचे गिर पड़ता है। सामंत कुमार, राजाधिराज चंद्रगुप्त की जय हो। परिषद, महादेवी ध्रुव स्वामिनी की जय। इतने में यवनिका गिरती है और ये नाटक यहीं समाप्त होता है। तो दोस्तों, आशा करती हूँ कि जयशंकर प्रसाद जी द्वारा लिखा गया ये नाटक आपको पसंद ज़रूर आया होगा। अगर आपको इसका वाचन अच्छा लगा है तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और इस वीडियो में अपने कमेंट्स के ज़रिए मुझे बताइएगा ज़रूर कि आपको इसका वाचन कैसा लगा। तो चलिए, जल्दी ही आपसे फिर से मुलाकात होगी एक नई कहानी के साथ। तब तक के लिए आप अपना और अपने पूरे परिवार का ध्यान रखिए, खुश रहिए और स्वस्थ रहिए। नमस्कार।